1961 में इंडिया के पहले प्रेसिडेंट राजेंद्र प्रसाद ने आमिर खान के अंकल और बॉलीवुड के जाने माने एक्टर और प्रोड्यूसर रह चुके नासिर हुसैन को कहा था कि वो भोजपुरी लैंग्वेज में एक फिल्म देखना चाहते हैं और इसी तरह पहली भोजपुरी मूवी को बनाया गया जिसका बजट पांच लाख रुपए था और वो मूवी सुपरहिट हुई थी। अब जिन्हें लगता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री एकदम ही बेकार है तो ऐसा नहीं है, क्योंकि पहले भोजपुरी इंडस्ट्री में काफी अच्छी मूवीज भी बन चुकी हैं। फॉर एग्जाम्पल राजश्री प्रोडक्शन के अंदर बनाई गई मूवी नदिया के पार, जिसमें कहीं पर भी वल्गरिटी को नहीं दिखाया गया है और इसी वजह से मूवी ने अच्छी कमाई भी करी थी और आगे चलकर इसकी रीमेक हम आपके हैं कौन को बनाया गया। भोजपुरी इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें रक्षाबंधन से लेकर छठ पूजा तक सभी फेस्टिवल्स के लिए अच्छे गाने मौजूद हैं, पर साल 2000 के बाद इंडस्ट्री में कुछ ऐसे गाने बनने लगे।
फटाफट खोल के दिखाओ, फटाफट खोल के दिखाओ।
अब ये कोई नई बात नहीं है क्योंकि अब भोजपुरी इंडस्ट्री में 100 में से 90 गाने अश्लीलता से भरे होते हैं। अब मेकर्स के ऐसा करने के पीछे उनकी मजबूरी है या वो अपने फायदे के लिए ऐसा करते हैं, ये सोचने वाली बात है। साल 2004 में मनोज तिवारी अपने करियर के पीक पर थे और उनकी फिल्मों के साथ उनके गाने भी सुपरहिट हो रहे थे और फिर भोजपुरी इंडस्ट्री में आया म्यूजिक एल्बम का दौर, जिसके बाद हालत बद से बदतर हो गई। कुछ फेमस भोजपुरी सिंगर जैसे PAWAN SINGH, dinesh lal yadav और khesari lal yadav के आने के बाद BHOJPURI CINEMA का फॉर्म ही बदल गया। साथ ही गानों और फिल्मों में डबल मीनिंग वर्ड्स और अश्लीलता को दिखाया जाने लगा। 2010 के बाद जब इंटरनेट तक लोगों की पहुंच बढ़ने लगी तो फिर भोजपुरी गाने इंडिया के हर कोने में पहुंचने लगी और यूपी, बिहार और वेस्ट बंगाल जैसी जगहों पर ऐसा हो गया कि बिना भोजपुरी गाने के कोई पार्टी नहीं हो सकती। अब चाहे वो शादी हो या फिर बर्थडे पार्टी, BHOJPURI SONG कंपलसरी हो गया है और लोग भी इसे सॉफ्ट पॉर्न की नजर से देखने लगे हैं। जहां एक समय पर पूरी दुनिया कोरोना वायरस से परेशान थी, उस वक्त भोजपुरी इंडस्ट्री में इसके ऊपर भी गाना बनाया जा रहा था। कुछ भोजपुरी सिंगर्स को गाना बनाने से पहले चोली और लहंगा से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ लेना चाहिए। जहां एक तरफ ऋषभ शेट्टी और एस एस राजामौली जैसे लोग हैं जो फिल्मों के जरिए अपनी संस्कृति को पूरी दुनिया भर में दिखा रहे हैं, वहीं एक तरफ भोजपुरी इंडस्ट्री के लोग हैं जो लहंगा चोली से बाहर ही नहीं निकल पा रहे हैं। इन सभी चीजों में क्या आपने एक चीज नोटिस किया है कि क्यों भोजपुरी फिल्में बॉलीवुड फिल्मों की तरह बड़े थिएटर्स में नहीं दिखाए जाते? एक रिपोर्ट के मुताबिक भोजपुरी फिल्मों को देखने वाली ऑडियंस मेनली रिक्शा पुलर और डेली वेजेस वर्कर होते हैं और ये एक मेन रीजन है कि क्यों भोजपुरी फिल्में छोटी स्क्रीन पर रिलीज की जाती हैं, जिसकी टिकट प्राइस तीस से चालीस रुपए की होती है ताकि उनकी टारगेट ऑडियंस उसे अफोर्ड कर सके। लैक ऑफ सेंसर बोर्ड भी एक मेन रीजन है और इसके ना होने की वजह से BHOJPURI CINEMA में काफी आसानी से वल्गरिटी को दिखाया जाता है। हर साल भोजपुरी इंडस्ट्री में पचास से साठ फिल्में बनाई जाती हैं, जिसमें से एक भी मूवी हिट नहीं होती, पर फिर भी पब्लिक डिमांड की वजह से मूवी को बनाया जाता है, जिसे यूट्यूब पर मिलियंस ऑफ व्यूज मिलते हैं। लाइव मिंट सर्वे के दौरान विकिपीडिया पर जब सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाले कीवर्ड्स को एनालाइज किया गया, तब ये पता चला कि पंजाबी गुरु ग्रंथ साहिब और मराठी छत्रपति महाराज को सर्च कर रहे थे, वहीं भोजपुरी बुर यानी वजाइना को सर्च कर रहे थे, जिससे ये साफ पता चलता है कि ऐसी चीजों की डिमांड बहुत ज्यादा है और मेकर्स ऐसी वर्ड्स को ध्यान में रखते हुए सॉन्ग्स और मूवीज बनाते हैं। अब ऐसा भी नहीं है कि कोई इन चीजों का विरोध नहीं करना चाहता। दरअसल बिहार में अनएम्प्लॉयमेंट रेट काफी ज्यादा है, इसीलिए थोड़े पैसे में भी लोग उल्टी सीधी फिल्में करने के लिए तैयार हो जाते हैं और जो लोग अच्छे खासे पढ़े लिखे होते हैं वो लोग ऐसी मूवीज में काम नहीं करना चाहते, इसीलिए वो लोग काम ढूंढने के लिए दिल्ली, मुंबई और गुजरात जैसे शहर चले जाते हैं। अगर प्रोड्यूसर्स एजुकेटेड लोगों को लेकर अच्छी स्टोरीज पर फिल्म बनाने लगे तो शायद साउथ सिनेमा की तरह भोजपुरी इंडस्ट्री भी वर्ल्ड फेमस हो जाए। यूपी बिहार की धरती पर कई सारे महापुरुषों ने जन्म लिया है, साथ ही वो कई सारे देवी देवताओं की जन्मभूमि भी रही है। पर कुछ लोगों की वजह से आज एक बिहारी इंसान दूसरे जगहों पर अपनी भाषा को बोलने में भी हिचकिचाता है। जिस जगह से हिंदी संस्कृति का जन्म हुआ आज उसी की हालत इतनी ज्यादा खराब हो चुकी है। अगर बिहार यूपी की धरती पर पैदा होने वाले महापुरुषों की या उन जगहों के प्रॉब्लम्स के ऊपर फिल्म बनाई जाए तो मूवीज जरूर हिट होगी। आयुष्मान खुराना और अक्षय कुमार ने भी कई मूवीज इन जगहों के प्रॉब्लम्स के ऊपर बनाई है और आज वो सुपरस्टार बन गए हैं। एक बात यह भी है कि भोजपुरी सिंगर्स ही अभिनेता बन जाते हैं और फिर वही अभिनेता आगे चलकर नेता बन जाते हैं। सभी सिंगर्स को ऑलराउंडर बनना है। हिमेश रेशमिया से लेकर हनी सिंह तक सभी ने एक्टिंग ट्राई की है, पर वो लोग भी फ्लॉप ही साबित हुए थे। अब सब लोग तो आयुष्मान खुराना होते नहीं है कि डांस, एक्टिंग, सिंगिंग सब कुछ अकेले ही कर लें। भोजपुरी इंडस्ट्री में कोई एक्टिंग या सिंगिंग करता है तो उन्होंने इसके लिए कोई प्रैक्टिस भी नहीं की होती, इसीलिए वो लोग ऐसी एक्टिंग करते हैं।
तूफान जैसन जोश, समुंदर जैसन जवानी, बेटा हमरे नाम है nirahua हिंदुस्तानी।
अच्छी एक्टिंग और वीएफएक्स तो इनके बस की नहीं है, इसीलिए वो लोग फीमेल्स को टारगेट करते हैं ताकि उन्हें देखकर ऑडियंस उनकी फिल्में देखने आए। और ये वही ऑडियंस होती है जो दिन भर बैठकर सरकार को गालियां देती है और रात को टाइम पास करने के लिए 20 से 30 रुपए की टिकट लेकर फुल एंजॉय करती है। और जो लोग थिएटर्स नहीं जा पाते वो लोग यूट्यूब पर ऐसी बी ग्रेड फिल्में बड़ी आसानी से देखते हैं। एक समय था जब लोग साउथ की फिल्मों की मजाक उड़ाते थे, पर आज वही साउथ इंडस्ट्री दुनिया भर में फेमस है। और इसीलिए एक अच्छी स्टोरी, अच्छे एक्टर्स और अच्छे डायरेक्टर्स के साथ भोजपुरी इंडस्ट्री भी अपने लेवल को बढ़ा सकती है। सो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।